Hello students, my name is Atisha Chajir. I am a lecturer of Government Polytechnic College, Jungarpur. आज हम Processes in Manufacturing ME3O2 का Unit No. 5 Plastic Process का Part 3 पढ़ रहे हैं. आज हम topic कवर कर रहे हैं वो है Compression Molding. Compression Molding, the process of molding a material in a confined shape by applying pressure and usually heat. Compression Molding क्या है? ये एक process है, एक material को mold करने का, जिसमें एक confined shape के अंदर हम एक molding material डालते हैं और फिर उसके उपर heat और pressure apply करते हैं. उससे क्या होता है? जो mold cavity है, उसके अंदर इस pressure और heat की वज़े से वो melt होता है और फिर वो उसका mold cavity का shape ले लेता है. ठीक है? compression molding process is followed by two steps, first one preheating and pressurizing. जो compression molding है, ये दो step में पुरी होती है. first step preheating, यानि कि पहले हम जो molding material ले उसे हम पहले preheat करते हैं, उसे melt करते हैं and then उसको pressurizing, उसमें pressure exert करते हैं. आप इसको इस diagram की थ्रू अच्छे से समझ सकते हैं. देखिए, ये नीचे का portion है, ये यहाँ पे fixed है. इसके उपर है lower fixed mold half. ठीक है, नीचे का mold है, जो कि यहाँ पे fixed है. इसके उपर रखा गया है charge. जो resin जो हमें, thermoplastic material जो हमें melt करना है, वो यहाँ पे रखा गया है. जो हमे इसको यहाँ पे ejector pin की थ्रू यहाँ पे, इसको stable यहाँ पे balance कर दिया गया है, ताकि यहाँ से हीलेगा नहीं. इसके उपर यहाँ पे रखा हुआ है upper movable mold half. यह इसका आधा हिस्सा है, आधा हिस्सा है नीचे रखा हुआ है, बच्चा हुआ यह उपर की तरफ है, और यह move क नार्ज को रख दिया जब खुला हुआ है, फिर उसके बाद क्या करेंगे इसको यहां से? बंद कर देंगे, बंद करने के बाद क्या करेंगे इस पे? प्रेशर डालेंगे, प्रेशर डालने के बादे इसको कुछ देर तक रहने देंगे, यह अपनी जो mold cavity उसके इंदर चंडा हो जाएगा, ठीके, उसके बाद हम इसको बाहर निकाल देंगे, इजक्टर पी निकाल देंगे, और फिर हमें यह mold तयार होके मिल जाएगा, क्या हो रहा है पहले, charge is placed in cavity of matched mold, इंदे ओपन पोजिशन सबसे पहले charge रखा जब यह खुला हुआ था, mold is closed by bringing the two halves together, mold को बंद कर दिया, दोनों halves को मिला के, pressure is exerted to squeeze the resin so that it fills the mold cavity, उसके बाद क्या करा, pressure डाला गया, तो उससे क्या हुआ जो यह resin है, यह charge यह squeeze हुआ, ठीके, squeeze होने से मतलब दबा, दबने से क्या हुआ, इसने जो mold cavity के अंदर जो space थी, वो उसने पुरी तरह से भर द while under pressure, the mold is heated, which cures the resin, और पर क्या होता है, pressure में इसको घरम करते है, गरम करने के बाद, इसके अंदर जो भी chemical reactions होती है, वो होती है, और final mold obtained हो जाता है, हम इस compression molding को, इस compression molding cycle की थ्रूँ समझ सकते हैं, इसमें तीन stages है, आप देख सकते हैं, first is plastication, second is flow, third is compression, और fourth stages की curing reaction, यहाँ पर हमने ordinate यानि y axis पर लिया है, mold closing force, जब charge को हमने cavity के अंदर रख लिया है, और पर उसके बाद जब उसके force अप्लाइ कर रहे हैं, वो यहाँ पर mold closing force नाम दिया है, abscissa यानि x axis पर हमने रखा है, time को, ठीक है, सबसे पहले क्या हो रहा है, यहाँ से mold closing force increase होता जा रहा है, increase हो रहा है और time बढ़ता जा रहा है, इस stage को बोलते हैं, plastication, उसके बाद क्या हो रहा है, closing force almost constant हो गया है, from tf to tc, flowing time to compressing time, तकि बिलकुल constant हो गया है, ठीक है, और यहाँ पर यह इस stage को बोलते हैं, flowing stage, फिर compression time से यहाँ पर से हमें force बढ़ाते हैं, फिर से force बढ़ाया, तो इस stage को बोलते हैं, compression क्योंकि इसमें pressure और ज्यादा exert किया गया है, उसके बाद इसमें ना तो force apply किया जाता है, कुछ भी नहीं, बस इसे कुछ time के लिए छोड़ दिया जाता है, ठीक है, तो उसे बोलते हैं, curing reaction, इसमें क्या होता है, यह settle होता है, मौल्ड और अपनी plastic stage, जो final stage है, वो obtain कर लेता है, ओके, the various stages of the compression molding cycle time can be represented as a function of the force required to close the mold at a constant rate, ठीक है, तो जो compression molding cycle time की जो अलग-अलग stages है, तो उन्हें हम कैसे represent कर रहे हैं, यह किसका function है, force required to close the mold at a constant rate, एक constant rate पर जो force apply कर रहे हैं, उसका इन दोनों को represent करते हुए, हम यह compression molding cycle time draw करते हैं, in the plastication stage, the force increases rapidly as the polymer feed is compressed and heated, ठीक है, यहां से यहां तक क्या हो रहा है, closing force बढ़ता जा रहा है, और जो अमने अंदर thermosetting plastic polymer जो भी हमने पोर किया है, वो क्या हो रहा है, उसके pressure लगता जा रहा है, और वो heat होता जा रहा है, ठीक है, heat होने के बाद क्या हो जाएगा, वो घरम हो जाएगा, गरम हो जाने के बाद वो melt होना लेगा, तो उसके क्या हो जाएगा, इसकी yield stress आ जाएगी, yield stress डेवलप हो जाएगा, ठीक है, in second stage flow commences once the yield stress of the elastomer is exited उसके अगर yield point तक आ जाएगी heat करने के बाद जैसे yield point पर आगा तो क्या आगा वो? melt होने लग जाएगा melt होने के वज़े से क्या हो जाएगा? flow करना स्टाट हो जाएगा flow करने से क्या होगा? वो जो cavity है उसको वो charge पूरी तरह से भर देगा और उसकी shape ले लेगा tc is the point at which the mold fills and compression of the melt occurs ठीक है? जो tc है time tc जब stage आ जाती है तब क्या होगा? जो mold cavity है वो पूरी तरह से resin की through भर चुकी है और अब इस point से compression स्टार्ट हो जाएगा यानि की pressure डालना और start हो जाएगा mold filling the majority of chemical reaction should take place after tc ठीक है? उसके बाद इसके उपर और pressure exert किया जाएगा compression stage आ जाएगी और इसके बाद chemical reaction के थूँ इसमें के stable ये अपनी condition chemical stability प्राप्ट कर लेगा ठीक है? उसके बाद क्या आती है? curing reaction ठीक है? क्या होता है? cure time the period required to harden thermosetting material to partial and complete polymerization is called cure time ठीक है? एक thermosetting material को hard होने के लिए जो period चाहिए ताकि वो partial या फिर completely polymerize हो जाएगा तो उससे कहा जाता है? cure time ठीक है? फिर compression molding दो टाइब क्यों होती है? एक हे sheet molding compounds और एक हे bulk molding compounds sheet molding नाम से समझ में आ रहा है? यह sheet बनाती होगी sheet molding process involves placing a reinforcement such as glass mat between sandwiching layers of a thermoplastic and hitting the material to produce a single sheet of material ठीक है इसमें क्या होता है? जो reinforced material है उसे वो जो होती है वो एक glass mat की बनी होती है बिल्कुल पतली होती है glass mat की तरह उसका वो होता है structure उसको दो layers की बीच में रखा जाता है ठीक है और फिर उसको heat किया जाता है heat करने से क्या होता है वो melt होता है और फिर एक single sheet प्राथ हो जाती है फिर है bulk molding compounds bulk molding compounds by producing a billet of molten material that is placed into a compression molding press which molds the molten material into a part ठीक है इसमें नाम से पता चलता था कि यह sheet बना रही है bulk molding compound में क्या होता है यह एक part का निर्मार्ण करती है ठीक है इसमें glass mat की जगे यहां पर एक billet रखा जाता है ठीक है billet एक आयताकार एक thermoplastic ले सकते हैं ठीक है तो इसको क्या करते हैं पहले रखते हैं और फिर इसके बाद इसमें compression molding प्रेस के थूरू इस पर pressure exert किया जाता है ठीक है उस वज़े से क्या होता है यह जो billet है यह क्या होता है यह melt होता है और फिर यह अपनी cavity उसको फिल कर देता है और वह एक definite shape ले ले लेता है और एक part produce हो जाता है ठीक है तो यह हो गए types of compression molding अब हम इसमें क्या-क्या material यूज़ करते हैं कौन-कौन से material यूज़ होते हैं thermosetting polymers fiber reinforced composite और thermoplastic यह आप material यूज़ कर सकते हैं इसमें during the compression molding ठीक है thermosetting polymers fiber reinforced composite और thermoplastic अब इसके advantages क्या है फिर्स्ट लो कोस्ट यह जो है इसको जब आप रन करते हैं तो इसमें खर्चा नहीं आता है ठीक है डाला मूल compressed किया और shape लिली यूणिफर्म density क्यों क्यों कि इसमें प्रेशर जो apply हो रहा है वो हर तरफ से बराबर बराबर लग रहा है ठीक है ऐसा नहीं कि कि किसी एक पार पर ज्यादा लग रहा है किसी एक पार पर कम लग रहा है तो जो density जो अप्टेन होगी हमें तो उनिफर्म होगी कहीं पर ज्यादा गनत्व और कहीं पर कम गनत्व नहीं होगा युनिफॉर्म श्रिंगेज due to uniform flow फिरियेड पर रखते हैं तो क्या होता है थोड़ा श्रिंग होता है तो पूरा material एक ही thermo plastic का बना हुआ है uniform density है इसकी तो इसका जो shrinkage होगा वो भी uniform होगा ठीक है क्योंकि इसके अंदर जो flow हुआ है वो भी uniform हुआ है फिर इंप्रोवड impact strength ठीक है यह क्या हो रहा है compression के थो यह part बन रहा है तो जब इसमें impact strength जो होगी वो इसकी ज्यादा होगी जो impact की तुरू जो force हैने की जो शक्ति होती है वो compression molding के process से जो part बनता है उसमें ज्यादा अच्छी होती है dimensional accuracy जिस dimension का हमें material बनाना है उस dimension का आराम से बना सकते हैं क्योंकि इसमें क्या mold cavity में mold रखना है वो melt होगा तो जो उसकी size होगी उस हिसाब से वो उसका shape ले लेगा melt होके तो इसमें definite shape जो हमें मिल जाती है तो dimensions बिलकुल इसमें accurate होते हैं पिरे high volume production जब भी बहुत ज्यादा amount में हमें क्यों material प्रेड्यूस करना है तो उसके लिए compression modeling का use क्या जाता है यह काफी ज्यादा मात्रा में जो हमें parts चाहिए उसे regularly produce कर सकता है फिर पढ़ते इसके disadvantages क्या है इसके limitations क्या है इसके नुकसान क्या क्या है curing time large जो इसको harden होने के लिए जो time चाहिए वो ज्यादा होता है तो उसके लिए क्या होता है हमें हर part के बाद wait करना पड़ता है तो wait करने से क्या होता है जो efficiency है वो decrease होती है uneven parting lines present जो दो mold halves है उन दोनों को जब मिलाते हैं उसके बीच में जो line बनती है उसे बोलते है parting lines है तो जो भी material बनता है उसके side side में किनार पे एक line और बन जाती है तो ज़रुरत नहीं होती है लेकिन वो दोनों material को प्रेस करने से थोड़ी जो बाहर जो melt होके जो थोड़ा material निकल जाता है तो वो एक line की तरह उसका shape ने लेता है तो वो unwanted होती है तो ज़रुरत नहीं होती है बाद में उसको वापस हटाना पड़ता है तो यह unwanted ही जाती है फिर scrap can't be reprocessed इसके अंदर हमें या तो billet यूज करना है या फिर glassmate यूज करते हैं तो जो scrap material है जो दूसरे जो plastic processes में जो हमने यूज किया था तो वो हम इसमें जैसे injection molding में आप scrap material यूज कर सकते हैं लेकिन इसमें आप scrap material नहीं यूज कर सकते हैं क्योंकि इसमें glassmate या फिलेट इसे को यूज करना है जैकि तो उस तरह से ही आपे काम नहीं आते high initial capital investment इसकी processing का जो खर्चा है वो कम है लेकिन जब हमें machines वगेरा को जो setup करना पड़ता है उसके लिए बहुत high initial cost लगती है तो वो इसका disadvantage है इसके applications क्या क्या है यह कहां कहां यूज होता है dinnerware यानि कि आप चुखाने के बर्तन जो हम यूज करते हैं वो उससे बन सकते हैं compression molding से buttons nobs जैसे nobs जैसे nobs जैसे nobs जैसे आपके ट्लहे की जो nobs होती है वो इससे बन सकते हैं housing appliances जो भी जैसे switch वगेरा है वो इससे बन सकते हैं radio cases automotive जो पार्ट है वो इसससे बन सकते हैं ash tray जैसे बन सकते हैं electrical parts अधिकतर जो electrical parts है वो compression molding की थ्रूँ बनते हैं काफी सारे electrical parts है क्योंकि इसमें thermosetting material यूज करते हैं तो compression molding की थ्रूँ इसके काफी सारे parts बन जाते हैं ठीकिए ok friends thank you